नमस्ते, मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि खाली पेट अगर हम अनार खाएंगे या फिर अगर हम इसका जूस पिएंगे तो हमारे बॉडी में क्या क्या फ़ायदे मिलेंगे। हम नुकसान के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले 5 फ़ायदा हमें क्या मिलता है। अनार इस टाइप से होता है, आप देख सकते हैं, सबको पता होगा। और अनार में डाइटरी फाइबर भी होता है जो आपको कब्ज से बचाता है। खाली पेट आप अनार खाते हैं या फिर आप अनार का जूस पीते हैं, दोनों आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। सबसे पहला क्या है? सबसे पहला ये है कि ये आपके हार्ट के हेल्थ को बहुत अच्छा रखता है। क्यों अच्छा रखता है? क्योंकि इसमें फाइबर भी होता है और साथ में आपकी बॉडी में ब्लड में ये ग्लूकोज के लेवल को मेंटेन करता है। डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए सही है, लेकिन ज़्यादा आपको भी नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना है? ज़्यादा लेने से आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो होता है वो बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से शुगर का लेवल फिर गड़बड़ हो सकता है। लेकिन आप अपने डॉक्टर से पूछ करके सही मात्रा में हफ्ते में 2 दिन 3 दिन आप ऐसे करके अनार ले सकते हैं, इसका जूस आप पी सकते हैं। सबसे पहले हार्ट के लिए अच्छा है और ये आपकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल को बनने नहीं देता है। आप हमेशा फिट रहेंगे, आपकी बॉडी में बीमारियों को आने नहीं देगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है। इसमें फाइटोकेमिकल्स होते हैं। फाइटोकेमिकल्स क्या करता है, आपकी बॉडी में फ्री रेडिकल्स पे जाकर के काम करते हैं और वही फ्री रेडिकल्स आपकी बॉडी में फिर रोग को पैदा करता है। तो फ्री रेडिकल्स अगर कम होगा तो बीमारियां कम होंगी, जिसकी वजह से आप हष्ट पुष्ट होंगे, एकदम फिट रहेंगे। तो अनार आपके बॉडी के लिए बहुत अच्छा है, इसीलिए आप खाली पेट खाएं। दूसरा रीजन ये है कि आपकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल को ये जमने नहीं देगा। जो ये यहाँ पे येलो कलर का जो जम जाता है, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं प्लेग। ये जो प्लेग है ये आपको जमने नहीं देगा। अब इस प्लेग की वजह से आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो फिर रुक जाता है कहीं पे, और फिर आपको हार्ट अटैक की समस्या हो सकती है, हार्ट स्ट्रोक की समस्या हो सकती है। स्ट्रोक का मतलब होता है कि आपकी बॉडी में ब्रेन तक खून गया ही नहीं। तो यहाँ पे स्ट्रोक में भी, हार्ट अटैक में भी, हार्ट फेलियर में भी, हार्ट ब्लॉक में भी, सभी चीज़ों में मदद करता है। साथ ही जो नस में सूजन हो जाता है बॉडी में कहीं भी, उसमें भी ये आपको मदद करती है। तो ये तीसरा चीज़ है जिसमें ये आपको मदद कर रही है। बॉडी में कहीं भी चोट लगी हो, कुछ भी हो, जल्दी से रिकवरी करने में ये मदद करती है। स्पेशली डायबिटीज़ के केस में आप इसको खाली पेट ले सकते हैं। लेकिन अगर आप कोई ऐसी मेडिसिन ले रहे हैं जो जिसका जो कंपोजिशन है वो फिर अलग है और उसके साथ अनार फिट नहीं बैठता है, फिर आपको नहीं लेना है। आपको अपने मेडिसिन को देख करके ही लेना है। साथ में बॉडी में कहीं भी चोट लग गया हो, हीलिंग प्रोसेस आपकी बॉडी की ये बढ़ा देता है, जिसकी वजह से आप जल्दी से ठीक हो जाते हैं। अगर कोई इंजरी हो जाती है, इंजरी का मतलब क्या होता है? इंजरी का मतलब होता है चोट।
या फिर अगर ये तो हुआ कि बाहर से लगा प्रॉब्लम आपको बाहर से हुई एक्सटर्नली, इंटरनली बॉडी में कहीं भी इंजरी हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल इंजरी क्या होता है, नसों में सूजन हो जाता है, कहीं पे आपके जो नस है वो फिर फट जाते हैं या फिर वहाँ पे क्रैक्स आ जाता है या फिर वो रप्चर कर जाते हैं। अगर वहाँ पे क्रैक्स होते तो हम उसको बोलते हैं रप्चर करना। तो नस अगर कहीं भी दिक्कत है, नसों में कमजोरी है, ये सबको ठीक कौन करेगा? अनार आपका कर देगा। खाली पेट आप खा सकते हैं। उसके अलावा आप अगर देखते हैं तो भूलने की जो प्रॉब्लम होती है जिसको हम बोलते हैं अल्जाइमर डिजीज़। अब ये डिजीज़ क्या है, क्यों हो जाता है, बॉडी में क्या क्या लक्षण आते हैं, इस पे मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, वीडियोस मैंने बना दी है, आप जा करके देख सकते हैं। तो भूलने की समस्या को, अब बहुत सारे डिजीज़ ऐसे होते हैं जिसमें भूलने की प्रॉब्लम होती है, तो उन सारे डिजीज़ को हम एक साथ क्या बोलते हैं मेडिकल टर्म में, उन सारे डिजीज़ को हम एक साथ बोलते हैं डिमेंशिया। ठीक है, तो अगर भूलने की प्रॉब्लम है उसमें भी आप खाली पेट अनार खा सकते हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपको नॉलेज लेना है ताकि आप अपने बॉडी को फिट रख सके, क्योंकि ज्ञान आपकी रक्षा करते हैं, आप ज्ञान की रक्षा नहीं कर सकते, आप सिर्फ और सिर्फ धन की रक्षा कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ज्ञान अर्जित करना है जितना हो सके उतना। बॉडी में किडनी स्टोन हो गया है, किडनी में आपके पत्थर हो गया है, चाहे वो पत्थर छोटा हो या फिर बड़ा हो, किडनी के पत्थर को बनने के चांसेस बहुत कम कर देता है ये अनार, तो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और मैं आपको बता सकती हूँ कि आपके पेट के लिए भी अच्छा है, मतलब गैस्ट्रिक प्रॉब्लम। लेकिन होता ये है कि कुछ कुछ लोगों को दिक्कत हो जाता है, कुछ कुछ लोगों को पेट में मरोड़ होने लगता है अगर वो खाली पेट अनार खाते हैं या फिर उसका जूस पीते हैं तो। किसी किसी को एलर्जी भी हो जाती है, फॉर एग्जाम्पल उसको एलर्जी हो जाएगा गले में, गले में खराश होने लगता है, दांतों में आपके दर्द होने लगेगा और दांतों में हल्का सा कड़वाहटपन या फिर दांतों में हल्का सा खसखस भी होने लगता है। आपको अगर सूट नहीं करता है वो फल आपको नहीं खाना है, लेकिन अधिकतर लोगों को इससे फायदा होगा और आप इसका सेवन कर सकते हैं। आप कोई स्पेशल मेडिसिन लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल अल्जाइमर का मेडिसिन हो गया, डायबिटीज़ का हो गया, बीपी का हो गया, बीटा ब्लॉकर्स हो गए, या फिर बहुत सारे जो मेडिसिन होती है, पेन किलर्स होते हैं, अगर वो आप लेते हैं फिर आपको अगर एलर्जी हो जाती है तो आप अनार खाली पेट ना खाएं, आप दोपहर के समय में खा सकते हैं। उस टाइम में आप दोपहर के समय में बहुत सारे फ्रूट्स खा सकते हैं, चाहे आप कुछ भी खाएं, लेकिन उसका एक टाइमिंग सही होना चाहिए जिसकी वजह से आपकी बॉडी में फिर से दिक्कत ना हो। तो मैंने आपको बता दिया है आपकी बॉडी के लिए क्या अच्छा है। एलर्जी होती है तो नहीं खाना है, नहीं होती है फिर आपको अच्छे से खाना है। इससे आपकी बॉडी में खून की कमी, अच्छी मात्रा में आपकी बॉडी में खून होगा, जिससे खून की कमी नहीं होगी, वापस से हीमोग्लोबिन की कमी नहीं होगी, प्लेटलेट्स आपके पूरे रहेंगे, आयरन आपकी बॉडी में बिल्कुल उचित मात्रा में होगा। तो आप नोट्स बना लीजिएगा और बाकी जो भी सवाल है वो आप telegram पे पूछ सकते हैं। यूट्यूब पे ज्वाइन बटन आ गया है, जा करके वहाँ पे मेंबरशिप ले सकते हैं। और साथ में सवालों का जवाब देने का समय नहीं मिलता है तो आप मेंबरशिप लेंगे और कमेंट्स करेंगे तो मुझे समझ में आ जाएगा कि हाँ आपने किया है, क्योंकि वहाँ पे बैचेस मिलते हैं, तो आप जा करके वहाँ से ले सकते हैं। Thank you so much.